ख़बरे मद्दप्रदेस जाँ गाओं बीरा खेडी में आज भागोत गिता का समापन हुआ आज के उस्वा में काफी लोग उमंग उस्वा में दिखाई दिये आज के जजमान भरत लाल जी राठोर उनकी धरम पत्मी विश्णु भाई राठोर रहे हैं भागोत गिता का समापन समारों में आर्ती उतारी गई समस्द गाउं के जन सर्योग से स्री भागोत गिता का आयोजन सफर रहा देखें बीरा खेडी से अर्जन गेहलोत की यह रिपोर्ट भागोत गिता का समारों में आर्ती गई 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 जो बागवे किता का जो सम्मावन क्या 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 गया जिसे लोगों ने काफी लाव उठाया तो यह इतने दिन से लोगों ने भागवत किता सुनी तो उनके प्रति आप क्या बोलना चाते जिसे जीवन भर्म की बेटली चार्ज रहे जैसे विष्णया अच्चिता आनन्द रूप आए विष्णय पत्या भी है तब तापत्र इविनासा ऐसी विष्णय वयं नमा भगवान से शाक्षात सात्वित सुरूप में भगवान कने लिया अज विद्या खेडी के पावन भरा पर भगवान दिराजमान रहे समस्त ग्रामवासी जनों ने बड़े जूमधाम से सारे उस्तों मनाए और आज भगवत सुरूप भगवत ज्यान एकिता आज विष्राम दिवश रहा इस सुंदर अउसर पर सभी लोग हर वर्स इसी प्रकार मंगल में आयोजन करते रहें भक्ति में यक्टिके करने से जिस प्रकार एक प्रक्ष में जल देने से प्रक्ष हरा होता है वैसे जीवन में हरी नाम के जापन करने से जीवन सधेव हरियाली सुंधरता विशेशता लक्षमी सुरूप जीवन में अनेक पदार के सुप्सुविदाव से सम्रद्धी होती है भक्ति एक यग्य है कर्म एक जार है और सबसे बड़ी सोभग का विशेता यह है कि विद्याखेडी की पावन धरा पर इतना सुंदर आयोजन जीवन के अनेक आयोजन पर विद्याखेडी में जिसा आयोजन मुझे देखने को मिला ऐसा आयोजन में जीवन का यह कित्या सिकाये जाए ठीक ही गुरूजी आपका सुपना मुपेश अगनी हो तरी